अबसकार दोस्तों मैं हूँ आकाश और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में जिसका नाम है Inside Big Boss दोस्तों एक सैंड न्यूज है सिद्धा शुकला के फैंस के लिए दोस्तों सिद्धा शुकला को टाइफवर्ड हुआ है यह हम सब को मालुम है तो दोस्तो सिद्धा शुकला को इसलिए बिग बॉस ने सिक्रेट रूम में भेज दिया था क्योंकि वो वहाँ पे जल्दी से ठीक हो जाए तो दोस्तो सिद्धा शुकला ठीक हुए थे और उनकी आज एंट्री होने वाली थी बिग बॉस के घर में पर दोस्तो फिर से एक बार वो बीमार पड़ गए और अब वो secret room में नहीं है उनको भेज दिया है hospital में जी हाँ दोस्तो सिद्धा शुकला को hospital में भेज दिया है क्योंकि उनको वहाँ पे proper treatment मिले और उनको वहाँ पे rest मिले इसी वज़े से सिद्धा शुकला को hospital में भेज दिया है तो दोस्तो आपको मैं एक बात बताना जाता हूँ दोस्तो सिद्धा शुकला जब बिमार थे और वो जब मुख्या घर में थे तब बिग बॉस ने उनको कहा था कि आप अपने घर जाओ और जब आप ठीक हो जाओगे तो फिर से एक बार बिग बॉस के घर में आ जाना पर दोस्तो वहाँ पे सिद्धा शुकला ने ये कहा कि मैं कहीं नहीं जाओँगा मैं यहाँ पे ही रहूँगा और मैं गेम खेलूँगा तो दोस्तो seriously proud of this guy क्योंकि दोस्तो उनको इतनी बीमारी थी पर फिर भी वो घर नहीं गये और इसी वज़े से उनको secret room में वहाँ पे बेजा गया और दोस्तो इसी वज़े से सिद्धा शुकला ने सब के दिलों में राज किया है तो दोस्तो अब मैं यही चाहूँगा कि सिद्धा शुकला जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए और फिर से एक बार entry मारे big boss के घर में तो दोस्तो मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ कि सिद्धा शुकला और पारेश शुकला इनकी तो आज entry होने वाली थी पर सिद्धा शुकला बीमार पड़ गए इसी वज़े से इनकी entry नहीं होई पर दोस्तो पारेश चाबरा इनकी अब first entry होगी big boss के घर में और उसके बाद जब सिद्धा शुकला ठीक हो जाएंगे तब सिद्धा शुकला entry करेंगे big boss के मुख्या घर में तो दोस्तो हम सब प्रे करते हैं कि जल्दी से दल्दी हमारे सिद्धा बाइस ठीक हो जाएंगे और fit and fine होके फिर से एक बार वो entry मारे big boss season 13 में तो दोस्तो मैं आपसे मिलता हूँ हमारी नेक्स्ट वीडियो में till then stay safe, stay cool, bye